Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने लेकर आई हूं एक collective reading, ठीक है ना। इसमें आपके पार्टनर की current feelings मैं बताऊंगी। तो ये रीडिंग जो है एक general reading होगी और collective reading होगी गाइस। और ये एक general reading है तो हो सकता है आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट ना करे, ऐसा पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। तो आपसे जितना भी रेजोनेट करे आप प्लीज़ उतना ही लीजिएगा, बाकी की यहाँ और लोगों के लिए छोड़ दीजिएगा। थर्ड थिंग कि ये रीडिंग जो होगी ये एक जेंडर specific भी नहीं है, तो हो सकता है जो आप जो एनर्जीज मैं यहाँ आप लोगों के लिए पढ़ रही हूँ वो आप लोगों के पार्टनर की हो, और जो आप लोगों के पार्टनर के लिए पढ़ रही हूँ वो आपकी हो। तो यहाँ पर ये एक जेंडर specific भी बिल्कुल नहीं है, एक वाइस वर्सा भी हो सकती है एनर्जीज, ठीक है ना गाइस। और एक ये timeless reading है, तो जब भी आप लोगों के सामने आती है तो आप आप ये समझिएगा ये आप ही लोगों के लिए है, ठीक है ना। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आपके पार्टनर की current feelings के लिए। मैं कार्ड आप ही लोगों के सामने आज शफल करूँगी, ठीक है। चलिए चलिए, the moon and page of pentacles, Pisces and Taurus, Virgo and Capricorn. पहले मैं सारे कार्ड्स निकाल लेती हूँ, फिर मैं एक साथ अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है ना। Six of wands in reversed, four of pentacles, Aries, Leo and Sagittarius and Taurus, Virgo and Capricorn. Page of wands and five of wands. तो यहाँ पर फायर energy बहुत आई है, Aries, Leo and Sagittarius, Taurus, Virgo and Capricorn भी बहुत आई है। The sun, major arcana card and page of swords, Gemini, Libra and Aquarius, ठीक है ना। चलिए तो गाइस मुझे यहाँ पर द मून का कार्ड, मून का कार्ड मुझे बताता है कि आपके पार्टनर की हिडन डिज़ायर है आपकी तरफ मूव लेने की, आपको अपनी फीलिंग्स ऑफर करने की। मून का कार्ड मुझे सीक्रेट्स के बारे में, कुछ हिडन थिंग्स के बारे में बता रहा है। आपके पार्टनर कुछ ऑफर करना चाह रहे हैं आपको with this page of pentacle card, ठीक है ना।
सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो आपको अभी शो नहीं कर रहे हैं जो वो अपने माइंड में आपके लिए सोच रहे हैं, ठीक है ना। बट वो आपके बारे में काफ़ी पॉजिटिव हैं, ठीक है। इस पेज ऑफ पेंटिकल के कार्ड के साथ मैं बता सकती हूँ आपको, it seems definitely quite positive here future को लेकर। एंड uh, वो आई थिंक ओवर थिंक भी कर रहे हैं। यहाँ पर ना मून कार्ड बता रहा है कि वो काफ़ी ज़्यादा ओवर थिंक भी कर रहे हैं कि वो कैसे आपको अपना प्यार ऑफर करें, ठीक है ना। And with this with this moon card आपके पर्सन को अपने इमोशंस, अपना प्यार एक्सप्रेस करना आता ही नहीं है। काफ़ी सीरियस टाइप की पर्सनालिटी है आपके पार्टनर, ठीक है ना। ये वाइस वर्सा हो सकता है, मतलब मेल फीमेल कुछ भी हो सकता है, जैसे आपको रेजोनेट करे उस हिसाब से आप देखिएगा, ठीक है ना। काफ़ी सीरियस टाइप की पर्सनालिटी है आपके partner. With this page of pentacles and with page of wands card and with this page of swords card, आपके पार्टनर और आप में एज डिफरेंसेस तो है एंड वो आपको काफ़ी स्टॉक भी कर रहे हैं। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, मतलब सोशल साइट्स पे आपको काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं आपको, ठीक है ना। हो सकता है आपने उन्हें ब्लॉक कर रखा हो, हो सकता है अभी आप सोशल साइट्स पे एक्टिव ही ना हो, बट वो आपको सोशल साइट्स पे ढूंढ रहे हैं, ठीक है ना। आपके बारे में इंफॉर्मेशंस गैदर कर रहे हैं किसी तरह से वो। So with this six of wands in reversed card and four of pentacle, वो डेफिनेटली आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, बट उनके पास इतना करेज ही नहीं है, ठीक है ना। इतनी हिम्मत ही नहीं हो रही है उनमें, और इसीलिए वो अपना प्यार, अपनी फीलिंग्स आपसे छुपा रहे हैं, ठीक है ना। They don't have gut to come towards you with this six of wands card in reversed और with this four of pentacle cards आपसे अट्रैक्टेड तो हैं, वो आपको लेकर काफ़ी पॉजिटिव भी हैं, ठीक है ना। कैसे पकड़ रखा है, आपको कहीं जाने ही नहीं देना चाहते वो। इस कार्ड से मुझे ये पता चलता है, फोर ऑफ पेंटिकल कार्ड से मुझे यही पता चलता है कि वो आपको किसी और के साथ देख भी नहीं सकते हैं, ठीक है ना।
बट आपके पार्टनर ना आपको कुछ ऑफ़र तो करना चाहते हैं, डेफिनेटली आपको कुछ ऑफ़र करना चाहते हैं और उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि वो कैसे इस सिचुएशन को हैंडल करें, कैसे डील करें आपके साथ, ठीक है ना। यहाँ पर तीन तीन पेजेस आए हैं, पेजेस इसके कार्ड तीन तीन आए हैं जो मुझे बताते हैं कि आपके पार्टनर अपना प्यार, अपनी फीलिंग्स, अपना ऑफ़र आपको एक्सप्रेस तो करना चाहते हैं, बट वो इस मामले में काफ़ी अनाड़ी अनाड़ी टाइप के दिख रहे हैं मुझे यहाँ पे, ठीक है ना। अपनी फीलिंग्स ही नहीं एक्सप्रेस कर पा रहे हैं वो यहाँ पे। And with this page of wands card आपके पर्सन आपको लेकर काफ़ी पैशनेट भी हैं, but with this five of wands card ऐसा लग रहा है कि आप दोनों के बीच में काफ़ी डिस्प्यूट्स, काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट्स, काफ़ी ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, काफ़ी लो, लोग जा हैं आपके बीच में इन्वॉल्व हो चुके हैं। वो फैमिली हो सकती है, वो आपके आ, क्या कहते हैं फ्रेंड्स हो सकते हैं आपके या आपके पार्टनर के, जैसे आपको रेजोनेट करे आप उसी के अकॉर्डिंग लीजिएगा, ठीक है ना। बट यहाँ पे डिस्प्यूट्स तो हुए हैं, फाइटिंग तो हुई है आपके बीच में, और शायद इसी वजह से ये सिचुएशन आप लोगों के सामने आई है, ये नो कांटेक्ट की या ये सेपरेशन की जो सिचुएशन है वो इसी वजह से आप लोगों के सामने आई है। और मे बी यही रीज़न है कि आपके पर्सन यहाँ पर फीलिंग्स होते हुए भी आपसे अपनी फीलिंग्स छुपा रहे हैं। यही रीज़न है कि फीलिंग्स हैं उनके पास आपके लिए, आपको कुछ ऑफ़र करना चाहते हैं, बट वो अपनी फीलिंग्स इन डिस्प्यूट्स, इन आर्ग्यूमेंट्स की वजह से आपसे हाइड कर रहे हैं। यही चीज़ें वो आपसे छुपा रहे हैं, इसीलिए वो अपनी एनर्जी भी ना कहीं और लगा रहे हैं, मतलब लाइक आपकी तरफ ना आकर वो अपने आप को वर्क में ज़्यादा लगा रहे हैं। आप लोगों के बीच में काफ़ी वर्बल डिस्प्यूट्स हुए हैं और इसी वजह से ना वो करेज नहीं दिखा पा रहे हैं आपसे बात करने की, आपको फेस करने की, ठीक है ना। But good news is that we have the sun card and the page of swords. Clarity चाहते हैं, हैप्पीनेस चाहते हैं आपके साथ, ठीक है ना। डेफिनेटली उनका इंटेंशन आपकी तरफ आने का है, आपसे बात करने और चीज़ों को बेटर एंड क्लियर करने का है। सो वो अपना कंफ्यूजन हटाकर, इन फाइट्स को पीछे छोड़कर आपकी तरफ बढ़ेंगे, ठीक है ना। वो आपके साथ अपनी relationship में ऑनेस्टी चाहते हैं, ठीक है ना। वो खुद भी ऑनेस्ट रहें इस relationship में और आपसे भी वही चाहते हैं, दोनों के लिए।
मे बी वो अभी श्योर नहीं है कि क्या वर्ड्स यूज़ करें, क्योंकि इतने ज़्यादा वर, इतना ज़्यादा वर्बल डिस्प्यूट्स हो चुका है आप में, तो उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि क्या वर्ड यूज़ करें, कैसे आपको फेस करें, ठीक है ना। काफ़ी रॉन्ग वर्ड्स भी शायद उन्होंने आप लोगों को बोले हैं, बट अभी वो इस सिचुएशन को लेकर क्लियरिटी चाहते हैं, ठीक है ना। अभी वो इस सिचुएशन को लेकर क्लियरिटी चाहते हैं और आउटकम भी जो है बहुत अच्छा आने वाला है विद दिस सन कार्ड, ठीक है ना। सो, मैं यहाँ पर उनकी फीलिंग्स, उनके मैसेजेस अगर आपको बताऊँ तो वो आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, तो उनका फोकस आप है, आपको आपसे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट, मतलब आप में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, आपको खोने नहीं देना चाहते हैं, ठीक है ना। जल्द ही आपकी तरफ मूव लेना चाहते हैं विथ ऑल दीज पेजेस, ठीक है ना। आपकी तरफ जल्द ही मूव लेना चाहते हैं। हो सकता है इसके लिए उन्हें अभी टाइम लगे, बिकॉज उनके पास अभी करेज नहीं है, कॉन्फिडेंस नहीं है, बट गाइस फॉर श्योर वो आपकी तरफ आएंगे, ठीक है ना। और क्लियर कन्वर्सेशन तो होगा आप लोगों के बीच में, इस सिचुएशन को लेकर क्लियरिटी तो आने वाली है आप लोगों के बीच में। आपकी लव लाइफ को लेकर गुड थिंग्स यहाँ पर आने वाली है, ठीक है ना। गुड एनर्जी दिखाई दे रही है मुझे विद दिस सन कार्ड से, जो कि आपके आर्ग्यूमेंट्स को हैप्पीनेस में चेंज कर देगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। बट गाइस मुझे क्या फील हो रहा है कि आप लोगों को ना अपनी लाइफ ऐसे ही बैठे रहकर वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन्हें अभी टाइम लगेगा, ठीक है ना। इस सिचुएशन को हैंडल करने में, सिचुएशन को समझने में, करेज दिखाने में अभी उन्हें यहाँ पर टाइम लगने वाला है। तो आपको अपनी आ, क्या कहते हैं, अपनी एनर्जी को वेस्ट नहीं करना है, यूं ही बैठे नहीं रहना है, ठीक है ना। कुछ भले आप यहाँ पर कोई एफर्ट नहीं डाल सकते हैं, बट आप अपने एफर्ट को अपने वर्क पे डालेंगे तो आपके लिए वो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, ठीक है ना। चलिए अब मैं दिखा निकालती हूँ कि आपके लिए क्या गाइडेंस आ रही है विद दिस ओशोस कार्ड, ठीक है। तीन कार्ड्स मैं यहाँ पे आपके लिए निकालूंगी। क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए, क्या गाइडेंस आ रही है आपके लिए। Please universe guide me, please universe guide me. क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए, please universe guide me, please universe guide me. The missile, क्या बोल रही है, क्या गाइडेंस दी जा सकती है? प्लीज यूनिवर्स। न्यू विजन, एक और कार्ड मेरा गिर गया है, इनफैक्ट दो कार्ड्स मेरे गिर गए हैं। पेशेंस एंड साइलेंस, ठीक है ना। देखिए क्या गाइडेंस दी जा रही है आपको। आप शायद अपनी फीलिंग्स ना आपने बिल्कुल क्लोज़ कर लिया है, अपने लिए भी और दूसरे के लिए भी। शायद आप ना दूसरे को भी अपनी लाइफ में एंटर करने के लिए बिल्कुल अपने आप को आपने बंद कर लिया है, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पर एंजल्स की साइड से, यूनिवर्स की साइड से यही गाइडेंस दी जा रही है कि आप अपने आप को ओपन कीजिए, अपने आप को यूँ क्लोज़ करके मत रखिए, सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश बिल्कुल मत कीजिए। एंड गाइज एक और चीज़ देखिए, आपके पर्सन भी यही गलती कर रहे हैं with this four of pentacle card, and आप भी कहीं ना कहीं सिचुएशन को कंट्रोल करने की, अपने पर्सन को कंट्रोल करने की बहुत ज़्यादा शायद कोशिश कर रहे हैं with this four of pentacle card. तो आपको भी यही गाइडेंस दी जा रही है, शायद ये आप ही की एनर्जी मैंने कैच करी हो, तो आप इस सिचुएशन को यहीं पर छोड़ दीजिए, उसे कंट्रोल करने की बिल्कुल भी कोशिश मत कीजिए। न्यू विज़न, आप नई नई डायरेक्शन देखिए, ठीक है ना, नए तरीके से देखिए, अपने रिश्ते को भी नए तरीके से देखिए, अपने आप को भी नए तरीके से देखिए, सेल्फ लव करके देखिए, ठीक है ना, वर्क पे फोकस करके देखिए। तो आपको यहाँ पर यूनिवर्स यही गाइड कर रहा है कि आप न्यू विज़न देखिए, नई नई तरह से देखिए, हर चीज़ को, हर पहलुओं को समझिए और नई तरह से सोचिए, ठीक है ना। एक थर्ड पर्सन बनकर आप अपनी सिचुएशन को जज कीजिए, ठीक है ना, समझिए उसे कि आप यहाँ पर कि वो दोनों पर्सन क्या मिस्टेक कर रहे हैं यहाँ पे। थर्ड थिंग इज़ की साइलेंस, जैसा मैंने आपसे बोला ना कि आप अभी के लिए आप बिल्कुल शांत हो जाइए इस सिचुएशन के लिए, अपने आप को किसी और चीज़ में लगाइए, साइलेंस रहिए और ज़्यादा ना उन्हें फ़ोन कॉल, जैसे अगर वो आपको स्टॉक कर रहे हैं तो आप उन्हें कर दे करने दीजिए, हो सकता है आप उन्हें स्टॉक कर रहे हो, तो आप ऐसा ना करके अपने आप पे फोकस कीजिए, एकदम शांत रहिए, अपने आप को एकदम शांत रखिए। एंड पेशेंस, पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी, बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो आपको इस सिचुएशन को पेशेंसली हैंडल करना होगा, ठीक है ना। यही आपके लिए गाइडेंस दी जा रही है। चलिए अब आपके पर्सन के और मैसेजेस कर पढ़ के हम यहाँ पे एट कार्ड्स निकालेंगे आपके पर्सन के लिए मैसेजेस में, और उसके बाद हम ये रीडिंग को पूरी करते हैं। आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाह रहे हैं, प्लीज़ गाइडेंस दीजिए। तीन कार्ड्स मेरे पास आ गए हैं। I miss you too. I am not happy and I am terribly sorry and I wish that one, पहले मैं सब निकाल लेती हूँ, फिर मैं आपको सब एक एक करके एक्सप्लेन कर दूँगी। चार कार्ड और मुझे चाहिए।
One more card. I had no choice. दो कार्ड और चाहिए मुझे। देखिए, फर्स्ट कार्ड आया है yes I miss you too. देखिए, आप उन्हें मिस कर रहे हैं बट मिस वो भी आपको कर रहे हैं, तभी वो आपको इतने इतने ऑफ़र करना चाहते हैं, ऐसे नहीं वैसे, वैसे नहीं ऐसे, इतने ट्राई कर रहे हैं आपको ऑफ़र करने के लिए। सेकंड है आई एम नॉट हैप्पी, तो वो इस सिचुएशन से ना वो भी खुश नहीं है, वो आपसे कहना चाहते हैं आई एम नॉट हैप्पी, ठीक है ना। I am terribly sorry and I wish that one day you can forgive me. वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, उनको लग रहा है कि आप एक दिन उन्हें माफ़ कर देंगे इस सिचुएशन को लेकर। इनफैक्ट वो आपसे माफ़ी फिर से मांग रहे हैं, sorry I was not mature. शायद वो उन्होंने यहाँ पर आपसे मैच्योरली बिहेव नहीं किया हो। इनफैक्ट मैं आने मैंने आपसे बोला भी ना कि वो पेजेस आए हैं, वो आपसे एज डिफरेंसेस है, हो सकता है वो मैच्योरिटी लेवल में भी आपसे थोड़ा कम हो, इमेच्योर मुझे दिख रहे हैं यहाँ पे। I am angry with you but I still love you. वो आपसे गुस्सा तो हैं इस सिचुएशन को लेकर, बट वो आपसे अभी भी प्यार करते हैं। वो आपसे ये कहना चाह रहे हैं I hope you stay happy. वो आप वे वो विश करते हैं कि आप हमेशा खुश रहे, ठीक है ना। फिर उसके बाद आता है आई हैड नो चॉइस। हो सकता है उन्होंने ये सिचुएशन इसीलिए छोड़ी हो कि उनके उनको भी ये लगा हो कि मैं कुछ नहीं कर सकता इस सिचुएशन में, और उन्होंने भी इसे लेट गो कर दिया हो और वो इसीलिए कह रहे हैं आई हैड नो चॉइस, ठीक है ना। फिर उसके बाद है can we have a future. देखिए वो आपको ऑफ़र करना चाह रहे हैं, मैंने बोला था ना कि वो आपको ऑफ़र करना चाह रहे हैं, वो यहाँ पे भी कह रहे हैं can we have a future. तो वो आपके साथ एक फ्यूचर देखना चाहते हैं, एक स्टेबिलिटी देखना चाहते हैं with this page of pentacle cards, ठीक है ना। तो वो करेज बिल्कुल दिखाएंगे, वो ऑफ, आपको ऑफ़र बिल्कुल करेंगे। तो मेरा तो आपको यही गाइडेंस है इन कार्ड्स को देखकर कि आप उनका वेट कीजिए, बट उसके साथ साथ आप अपने आप पे सेल्फ लव पे वर्क कीजिए, अपने वर्क पे वर्क कीजिए, ठीक है ना। उस और इस सिचुएशन को सिर्फ बैठे रहकर ही देखने से कुछ नहीं हासिल होने वाला। फॉर श्योर वो आपकी लाइफ में तो आएंगे, ठीक है ना। बस आज की रीडिंग यहीं पर थी। अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है, रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है ना। और गाइस इसी तरह से मैं आपके लिए अच्छी अच्छी गाइडेंस लाती रहूँ, अच्छी अच्छी वीडियोस बनाती रहूँ, तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सपोर्ट कीजिए। Thank you guys, bye bye.